शुक्ष शम्रद विग्यान चैनल और सिद्धिलोग चैनल में मैं सुसील कुमार शर्मा आप सभी जनों का हारदे कि स्वागत करता हूँ प्रीबंदूओ आज शाधना की कुछ अनुभूतियों के बारे में बात करूँगा साधक शाधना करता है इसको कैसी अनुभूतियां होती है कि लोगों को अनुभूतियां होती है और किस हद तक अनुभूतियां होती है इस समंद्मे में चर्चा करूँगा एक सरधावान लड़का जिसकी उम्र करीब 18 वर्स की थी आज के करीब 7-8 साल पहले की बात कर रहा हूँ तो उस समय टीवी पर कुछ योग का नया नया प्रिचलन सुरू हुआ था और योग करना फैसन बन गया था अब चुकि मैं तो पहले से योग करता था लेकिनों जो लड़का था उसको भी सब कुछ देख करके कुछ इच्छा हुई और उसने योग के लिए ज़्यादा तो कुछ नहीं बस कुरसी पर बैठे बैठे ही अनुलोम बिलोम कर लेना ये उसने सीखा तो जो बच्चे होते हैं बच्चे ग्रहाण सील होते हैं और इसलिए पढ़ने लिखने के लिए कुछ सीखने के लिए बच्चों को ही लगाया जाता है हम लोग कह देते हैं कि सीखने की कोई उम्र नहीं होती और कोई ब्रद्धिबिक्ति भी चाहे तो उसीख सकता है सब लोग कह देते हैं लेकिन वास्तों में जो सीख्चा बच्चे ग्रहाण कर सकते हैं जो उनके अंदर कैपिसिटी होती है ग्यान को अपने में अनभूत करने की और ग्यान को समेटने की वो प्रिक्रिया फिर जीवन के अन्य पड़ावों पर यह था संभू नहीं हो पाती है यह एक तथ्य है तो उस लड़के ने दो चार दस दिन अनलोम बिलोम ही किया और कुछ किया ही नहीं लेकिन चुकि एक आत्मभाव से किया अलांकि उसने आसन पर भी नहीं बैठा कुर्सी पर ही बैठे बैठे किया और उसका ध्यान लग गया हाट दस बार उसने किरिया कि इसके बाद उस थोड़ी दिर के लिए रुका और कुर्सी पर बैठा रहा बैठा रहा तो थोड़ी दिर में उसको ऐसा ऐसास हुआ कि मैं तो चट से टकरा रहा हूँ और चट से मेरा सिर टकरा रहा है और मैं उपर खड़ा हूँ और मेरा सरीर कुरसी पर बैठे योग कर रहा है और भेवसी की उस्ताव है वो अपने आपको देख रहा है कि मैं बैठा हूँ घर के अने लोग अपना कारे कर रहे हैं सब कुछ वैसा ही कि वल बस इतना था कि मेरा सरीर कुरसी पर बैठा है और मैं इधर खड़ा हूँ कुछ एक लोगों के अनुभो ऐसे भी होते हैं जैसे कि उन्होंने आकर के बताया कुछ लोगों के ऐसे भी अनुभो होते हैं कि यह देखते हैं कि मैं मर चुका हूँ और मेरा सरीर वहाँ पे है ऐसा फिर बाद में मैं सरीर में आ गया इसी प्रकार से यह भी लड़का सरीर में थोड़ी दिर बाद जद्दो जहत करने के बाद आ गया इसको ध्यान समादी ही कहेंगे और अचानक जद आप प्रियास किये बिना इस प्रकार की समादी लग जाना अपन्याप में ऐसा होता है कि अचानक ही कोई ऐसी क्रिया सिद्ध हो गई, सही हो गई, जिससे उस प्रकार की प्रक्रिया बन गई, वाँकि ऐसी जो अन्भूतियां होती हैं तो निरंतर योगा अभ्यास करने के बाद ही होती हैं, और ऐसी अन्भूतियां मुझे भी कई बार, ध्यान योग करते करते इस प्रकार के अन्भूतियां, आप उसमें अगर कंट्रोल कर लें अपने आपको, तो उसमें ये भी होता है कि आप अपने आत्मा को सरीर से निकाल करके, कहीं भी विचलन करके वापस आ सकते हैं, ये प्र आप लोग समझें, इसमें समय लगता है और सिस्टम से वो योग करना पड़ता है, फिर वहाँ जहां भी आप जाना चाहें, पहले तो आप बिना अपनी इच्छा के सतय ही किसी अग्याद प्रहणा बस कहीं कहीं घूम लेंगे, सब कुछ हो जाएगा, लेकिन बाद में ये होने लगेगा कि वो भूमना फिरना, वो आना जाना, वो सब का सब आपके ही कंट्रोल में हो जाता है, ये निरंतर अभ्यास का प्रगाम होता है, पर कुछ एक योगिक विभूतियां इसी को अनायास ही मिल जाती है, प्राप्त हो जाती है, इसी प्रकार से कोई भी व्यक्ति अगर साधना करता है, किसी देवी देवता के मंदर का जब करता है, तो उनको भी इसी प्रकार के नगोतियां होती है, कभी कभी तो साधना के दोरान ही साधना पर बैठे रहते ही परिक्षा सुरू हो जाती है, या तो लुभावने दरसे दिखेंगे कि बहुत ही सुन्दर सुन्दर, जो भी आपको सुन्दर लगता है, उस टाइप की सुन्दर चीजें, आपको ध्यान में दिख जाती हैं, ज जिन चीजों को आप चायते नहीं, और भयानक तस्वीर, जैसे कि उधारन सुरूप, किसी को ये पता चल गया कि चलो, उसको लगा कि कुछ उसके साथ इच्छा हो रहा है, कोई सुन्दर इस्त्री उसका आलंगन करने लगी, या सुन्दर इस्त्री उसको दिखने लगी, आ कि मैं जंगल में हूँ, जंगल में किसी भयानक चीते ने आक्रमन कर दिया है, या मैं कहीं फोर्स में हूँ तो, लडाई हो गई है, या ना दो देशों के बीच में, इस प्रकार के भी, या मान लो, कभी तो ऐसे लोगों को पता चलता है, कि मंतर जब कर रहे हैं, और ऐसा लगता है कि पीछे से कोई उनका मांस, नोचों कोई खार आए, इस प्रकार की बात है, ये सब इनको ना तो सत्य की स्रणी में रखा जा सकता है, ना ही इनको असत्य की स्रणी में रखा जा सकता है, बलकि यह जब तुरिया वस्था प्राप्त होती है, तो इस प्रकार की और तुरिया वस्था में ये दिब्यक्ति रह करके आत्मानुशासन सीख ले तुरिया वस्था में तो कुछ भी वो देख सकता है, कुछ भी कर सकता है। आवसिकता है उस च्छन को पहचानने की कि कब आप तुर्य हरस्था में जाते हैं और कब वो काम होने लगते हैं तुर्य हरस्था में जाते ही अपने सरीर का भान मिठ जाता है और वो है आत्मा मुक्त रूप से जो कुछ सरजन चाहे कर सकती है जैसा सरजन्चा है वो कर सकती है उसमें इतनी ताकत आ जाती है इसी प्रकार से कुछ लोग नहीं भी साधना कर रहे होते हैं कि एवल उनकी सरजधा है तो भी देवि और देवताओं के रिसियों के, सिद्धों के, मुनियों के उनको निर्देश प्राप्त होने लग जाते हैं उनके दर्सन प्राप्त होने लग जाते हैं और इस प्रकार की गठना से उसका विश्वास भी बढ़ता है यह तो मैंने बातें बताई उन लोगों के लिए जो की नोसिखिया है जो अभी तक जानते नहीं स्चेतर को लेकिन जो लोग जानते हैं वह नियमत अपने योगा भ्यास को करें और कुछ दिनों के परश्चात योगा भ्यास करने के परश्चात जब दो-चार महिने हो जाएं तब फिर उस योगा भ्यास को बढ़ाते हुए फिर किसी देविया देवता की मंतर की दिक्षा प्राप्त करनी चाहिए क्योंकि अगर फिर मंतर का सारा नहीं लेंगे तो ये जो उर्जा आपके अंदर समाइत हुई है ये उर्जा फिर बरवा चली जाएगी बेकार चली जाएगी अब उससे काम नहीं लेंगे तो वो सकती ही रूट जाएगी इस प्रकार का होता है तो मैं समझता हूँ कि आप लोग इस वीडियो में हमारे काफी कुछ योग की विभूतियों के सम्मन्द में जान गए होंगे और कमेंट करके आप लोग बताते रहें कि किस दिसा में वीडियो बनाये जाएं और उनका ध्यान रख्या जाएगा हमारे हाँ यदि आप कोई डिमांड करते हैं यदि संभू हो सकी तो उसको पूर्ड कर दिया जाएगा इसी के साथ जै शीवशंकर जै भूलनात हर हर महादेर